Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? आई होप खुश होंगे, अपनी लाइफ में एंजॉय कर रहे होंगे, हैप्पी होंगे। डियर हमारी दुआ है कि आप लोग हमेशा खुश रहें, पॉजिटिविटी को अट्रैक्ट करें, आपकी लाइफ में ढेर सारी खुशियां आए। डियर फोकस कीजिए अपने पार्टनर के ऊपर। आज का टॉपिक जो है इस बात के ऊपर है कि आपकी मैरिज लाइफ में जिस थर्ड पार्टी ने प्रॉब्लम क्रिएट करी है, क्या उस थर्ड पार्टी का खुलासा आपके पार्टनर के सामने होगा? और अगर आपके पार्टनर के सामने इस थर्ड पार्टी का खुलासा होगा या बात पता चलेगी तो क्या आपके पार्टनर का नेक्स्ट एक्शन होने वाला है? तो वो सारी चीज़ें हम देखने की कोशिश करेंगे। चलिए डियर देखते हैं कि आपके मैरिज लाइफ में, आपके वैवाहिक जीवन में थर्ड पार्टी ने जो कहीं ना कहीं नाक घुसाने की कोशिश जो करी है, इस थर्ड पार्टी को कहीं ना कहीं इसका सच आपके पार्टनर के सामने आएगा या नहीं आएगा, वो हम देखने की कोशिश कर रहे हैं। पहले हम कुछ कार्ड्स निकालते हैं। वाओ, क्या बात है, अगर पहला ही कार्ड यार डियर ऐसा निकल आए कि जिसमें जजमेंट का कार्ड है तो आप समझ सकते हैं कि बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर आपके फेवर में हो गई है। जिन लोगों ने, मुझे ऐसा लग रहा है जिन लोगों ने आपके जीवन में कहीं ना कहीं मैरिज लाइफ में प्रॉब्लम क्रिएट करी है, आपके वैवाहिक जीवन में कहीं ना कहीं दिक्कतें खड़ी करी है ना, उन लोगों के जीवन से अब चीज़ें जो हैं डगमगाने लगेगी। आपके जीवन में तो मुझे ऐसा लग रहा है एक बैलेंस आ रहा है, एक ज़बरदस्त बैलेंस आपके जीवन में आ रहा है, क्योंकि आपकी जो अवेकनिंग हुई है जिसके बाद आप एक ऐसी इस सिचुएशन में मुझे दिखाई दे रहे हो कि बहुत कुछ चेंज होने वाला है। यहाँ पर लवर्स की भी एनर्जी निकली है, बहुत ही अच्छी एनर्जीज आई है। कार्ड्स को आप देख के अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरह के कार्ड्स यहाँ पर निकल रहे हैं। चीटिंग हुई है, धोखा हुआ है, इस थर्ड पार्टी ने जबरदस्त तरीके से आपके जीवन में कुछ चीज़ों को लेकर एक इमोशनल तरीके से कहीं ना कहीं अटैच होकर इसने बहुत गलत चीज़ें मैनिफेस्ट करी है और उस गलत मैनिफेस्टेशन के कारण आपके और आपके पार्टनर के रिश्ते बिखरे हैं। आप दोनों के बीच में दूरियां आ गई है। आप दोनों के बीच में जितना आप एफर्ट्स लगा रहे थे वो एफर्ट्स लगाना, वो प्यार देना कहीं ना कहीं ख़त्म सा हो गया। बहुत लड़ाई झगड़े हुए हैं, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आपके रिश्ते में आई है। ये दिख रही है हैंग सिचुएशन दिख रही है डियर। काफ़ी लोगों के लिए मैं ये बोलूँगी कि हैंगमैन वाली सिचुएशन आपके लाइफ में है और यहाँ पर अब आपके पार्टनर को रिस्क लेना पड़ेगा। अब आपके पार्टनर जो है अपना ओहदा संभालेंगे, अपनी पावर को पहचानेंगे, अपनी स्ट्रेंथ को पहचानेंगे और वो कहीं ना कहीं अपनी मैरिज लाइफ के बारे में बहुत जल्द कुछ सोचने वाले हैं, कुछ डिसीजन लेने वाले हैं और डियर लेंगे, है ना। यहाँ पर मुझे दिख रहा है कि आपके पार्टनर हंड्रेड परसेंट अपना डिसीजन लेंगे, अपनी बात को रखेंगे और किसी तरह का ऑफर ये आपको कर सकते हैं, किसी तरह का गिफ्ट भी आपको मिल सकता है। आपकी पार्टनर की अगर हम बात करें डियर, तो अभी आपके पार्टनर कुछ चीज़ों को लेकर बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा जगल कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा परेशान है और कुछ चीज़ें इतनी ज़्यादा वैसे दिख रही है कि इनको कन्फ्यूज़न है, बहुत ज़्यादा बर्डन किसी भारी चीज का उठा रहे हैं, अपनी जिम्मेदारियों को लेकर भी ये बहुत कंफ्यूज है। कुछ ऐसी चीजें हैं जहां पर इनको लग रहा है कि हालात बहुत ही खराब हो चुके हैं। तो ये चीजें यहाँ पर दिख रही है। देखते हैं कि यहाँ पर और क्या है। देखिए साइन की अगर हम बात करें डियर, साइन की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर मुझे जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस जो है वो दिख रहा है। लेकिन सबसे स्ट्रॉन्ग साइन यहाँ पर अगर हम बात करें तो एरीज, लियो, सेजिटेरियस की एनर्जी आई है। फिर हमारे पास में टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन है। वर्गो की एनर्जी और जेमिनाई की एनर्जी हैवी दिखाई दे रही है। ओके, चलिए सबसे पहले तो डियर आपके वैवाहिक जीवन में जिस थर्ड पार्टी ने आग लगाई है, जिस थर्ड पार्टी ने कहीं ना कहीं अपने आपके जीवन में घुसने की जो कोशिश करी है, है ना, ऐसा दिखाई दे रहा है कि उसकी पोल पट्टी खुलने वाली है। पहले से ज़्यादा आपकी अगर बात करी जाए तो आप बहुत ज़्यादा चेंज हो गए हो। मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि पार्टनर शायद आप पर फोकस कर रहे हैं। मैंने कहा ना कि आपके पार्टनर की नज़रों में आप आ चुके हो, कहीं ना कहीं आपके पार्टनर की नज़रों में आप नज़र आ रहे हो। हो सकता है इन्होंने आपको कहीं पर देखा है या ये आप पर नज़र रख रहे हैं। तो पहले से ज़्यादा आप जो हैं बदल गए हो, चेंज हो गए हो और आपके अंदर जो चेंज आ गया है, जिस तरह के आजकल आप रहने लगे हो, दिखने लगे हो, इससे पार्टनर को लगता है कि आपके हालातों के जिम्मेदार कहीं ना कहीं आपके पार्टनर हैं। तो खुद को जिम्मेदार मान रहे हैं आपके पार्टनर और वो अपने आप को कसूरवार मानते हुए ये सोच रहे हैं कि उनकी वजह से आपका ये हाल हुआ है, उनकी वजह से आज आप डिप्रेशन में चले गए हो, आज आप इतने कहीं ना कहीं खोए खोए रहते हो, इतना सैड रहते हो। तो ये पार्टनर को एहसास तो है कि उनकी वजह से शायद आपको इतना दुख पहुंचा है, है ना। आप उदास दिखाई देते हो, पार्टनर की नज़रें आपको देख रही है। ऐसा नहीं है कि पार्टनर आप पर फोकस नहीं कर पा रहे हैं। पार्टनर जो है आपको स्पाई करते हैं, आपके हर एक स्टेटस को देखते हैं, हर एक चीज़ के ज़रिए वो आपके बारे में जानने की कोशिश करते हैं। पार्टनर की ज़िंदगी लॉस में है, पार्टनर थोड़ा सा कहीं ना कहीं परेशान है, बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम से गुजर रहे हैं। पार्टनर को फाइनेंशियल धोखा मिला है, कोई तो ऐसी चीटिंग हुई है, चीटिंग का कार्ड्स है, ऐसी कोई चीटिंग हुई है जहां पर आपके पार्टनर एफर्ट्स तो लगा रहे थे, पैसों को लेकर बहुत ज़्यादा अपना काम कर रहे थे, पर फिर भी कोई धोखा ऐसा आपके पार्टनर के जीवन में हुआ है जिसकी वजह से आपके पार्टनर लॉस में चले गए हैं। बहुत ही ज़्यादा फाइनेंशियली कुछ चीज़ों को लेकर इनको हेडेक हो रही है, किसी बात को लेकर बहुत चीटिंग इनके साथ में ऐसी हुई है कि इनको बड़ा झटका लगा है। तो थर्ड पार्टी के साथ पैसों का कुछ प्रॉब्लम भी आ गया है आपके पार्टनर का, मुझे दिखाई दे रहा है। पार्टनर जो है थर्ड पार्टी के साथ में कुछ फाइनेंशियल चीज़ों को लेकर डिस्कस कर रहे हैं और मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है पार्टनर समझ नहीं पा रहे हैं इनको क्या करना है, कैसे ये इन सब प्रॉब्लम से बाहर निकल सकते हैं। मुझे ऐसा लग रहा है कि पैसों को लेकर थर्ड पार्टी और पार्टनर के बीच में कुछ ट्रस्ट इशू आ रहे हैं, कुछ मतभेद आ रहे हैं, दरार आ रही है, पार्टनर के लाइफ में इशू आ रहे हैं। तो आ गए हैं डियर कुछ इशू, कोई बड़ी बात हुई है डियर।
देखिए, पार्टनर और थर्ड पार्टी के बीच में कुछ ऐसा बड़ा कुछ हुआ है जिसके कारण शायद पार्टनर भी थोड़ा सा डिप्रेशन में दिखाई दे रहे हैं, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस ले रहे हैं, मेंटली डिस्टर्ब दिखाई दे रहे हैं। आपके पार्टनर ओवर थिंकिंग करते हुए दिख रहे हैं, कुछ चीज़ों को लेकर बहुत फोकस कर रहे हैं। कुछ चीज़ें जो हैं आपके पार्टनर को बहुत परेशान कर रही है, कुछ चीज़ें आपके पार्टनर को कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा ऐसा दिख रहा है कि थोड़ा सा कंफ्यूज भी कर रही है कुछ चीज़ों को लेकर। तो आपके पार्टनर को थोड़ा सा थर्ड पार्टी से ट्रस्ट इशू भी हो रहा है, कोई बड़ी बात हो गई है दोनों के बीच में, उससे प्रॉब्लम आ गई है पार्टनर को बहुत ज़्यादा, है ना। पार्टनर के आंखों के सामने कोई बात आ गई है या फिर कोई बात का खुलासा हो रहा है। शायद ये थर्ड पार्टी जो आपके रिलेशनशिप में, जो आपके मैरिज लाइफ में प्रॉब्लम क्रिएट कर रही थी, जो आपके एक शादीशुदा ज़िंदगी में आग लगाने का काम कर रही थी, इस थर्ड पार्टी का कुछ सच सामने आया है। डियर, इस पर मैं बाद में डिटेल से आपको बताऊंगी, लेकिन अभी हम बात करें कि पार्टनर के सामने क्या खुलासा हुआ है। जिन लोगों ने आपके जीवन में, वैवाहिक जीवन में कहीं ना कहीं ज़बरदस्ती अपनी टांग अड़ाने की जो कोशिश करी थी, उनके बारे में हम जानने की कोशिश कर रहे हैं। तो यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है कि इस थर्ड पार्टी ने ज़बरदस्ती आपके लाइफ में घुसकर प्रॉब्लम क्रिएट करी है। तो आपके पार्टनर के आंखों के सामने कोई बात आ गई है, कुछ चीज़ें ऐसी निकल के आई है, कुछ तो खुलासा हुआ है जहां पर आपके पार्टनर अभी थोड़ा सा स्ट्रेस में है। थर्ड पार्टी का ऐसा खुलासा सुनकर आपके पार्टनर को थोड़ी घबराहट ज़्यादा हो रही है। थर्ड पार्टी की ऐसी बातों को सोचकर आपके बारे में कुछ ऐसे बात पता चली है, शायद आपके पार्टनर थर्ड पार्टी को एक तरफ देख रहे हैं और आपको एक तरफ देख रहे हैं और सोच रहे हैं कि इन्हों थर्ड पार्टी की सोच कितनी ज़्यादा नीचे गिर सकती है। तो थर्ड पार्टी से रिलेटेड और खबर आपकी भी मिली है, कुछ ना कुछ तो ऐसा हुआ है जहां पर थर्ड पार्टी ने कोई गुल खिलाया है और डियर आपके लिए कुछ षड्यंत्र रचा गया था या आपके लिए कुछ प्लानिंग करी गई थी, तो कुछ तो आपके पार्टनर को ये खबर मिली है और इस खबर के दौरान आपके पार्टनर का दिमाग हिल गया है। कुछ आपके वैवाहिक जीवन से रिलेटेड बात आपके पार्टनर को पता चली है, कुछ शादी से रिलेटेड बात आपके पार्टनर को पता चली है। थर्ड पार्टी की हकीकत भी नज़र आई है डियर आपके पार्टनर को, जहां पता चला है कि इसने आपकी हर खुशी को छीनना चाहा है। हो सकता है कि आपके पार्टनर के सामने कुछ ऐसे खुलासे हुए हैं जहां पर क्लियर तरीके से पता चला है कि इस थर्ड पार्टी ने आपके पार्टनर की लाइफ में एक तबाही मचाई है, एक उनका जो मैरिज लाइफ था उससे उनका प्यार छीनने की कोशिश करी, अपनी जगह बनाने के लिए उनके जीवन में कहीं ना कहीं वो प्यार का जो प्याला है वो खाली रखने की कोशिश करी। वो नहीं चाहती थी थर्ड पार्टी के आपके जीवन में कोई ऑफर लेकर आए, ये थर्ड पार्टी नहीं चाहती थी आपके पार्टनर के जीवन में कोई ऑफर लेकर आए और उनकी ज़िंदगी खुशियों से भर जाए। तो उनकी ज़िंदगी को कहीं ना कहीं अधूरा रखना की एक चाहत थर्ड पार्टी की दिखाई दे रही है। और मुझे दिख रहा है कि कुछ खुलासा ऐसा हुआ है जहाँ पर पार्टनर जो है थर्ड पार्टी को लेकर बहुत डाउट में है, बहुत डाउट में दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि जब उनको मैरिज से रिलेटेड कुछ ऐसे सच पता चले जहाँ पर थर्ड पार्टी बड़ी गुनहगार नजर आई, तो आपके पार्टनर की आँखें पूरी तरह से लाल हो गई। आपके पार्टनर को बहुत गुस्सा आया कि इस थर्ड पार्टी की हरकत जो है आज आपके पार्टनर के सामने आई है नज़र। अगर ये हरकत और ये बात अगर पहले पता चल जाती तो शायद आप दोनों के बीच में इतनी दूरियां, इतना डिस्टेंस नहीं आता। जहां पता चला है कि इसने आपकी हर खुशी कहीं ना कहीं बर्बाद करी है, हर खुशी को छीनने की कोशिश करी है, तो वो चीज़ यहाँ पर आपके पार्टनर के सामने आई है। डियर, कंट्रोल में रखने के लिए आपको ये थर्ड पार्टी कुछ तो नेगेटिव कर रही थी, ये दिखाई दे रहा है क्लियर तरीके से। इस थर्ड पार्टी ने कुछ तो ऐसा किया है ताकि आपके पार्टनर आपको कंट्रोल, आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी के कंट्रोल में रहें, ठीक है। और डियर आपके पार्टनर से आपको अलग करा है, जहां मुझे दिखाई दे रहा है फैमिली आप क्रिएट करना चाह रहे थे, आप चाह रहे थे कि आप लोगों का एक फैमिली बन जाए, एक परिवार बन जाए, वहां पर भी ऐसा दिख रहा है कि पार्टनर की फीलिंग्स को इस थर्ड पार्टी ने कहीं ना कहीं खराब किया है, है ना। तो खराब करने की कोशिश तो करी है डियर इस थर्ड पार्टी ने, ये दिख रहा है। बहुत ज़्यादा आपके पार्टनर को इन्फ्लुएंस में लिया है, पार्टनर ने खुद ही आपके लाइफ से निक-, अ, निकालना, अ, एक तरह से ऐसा बोलेंगे कि पार्टनर को खुद इसने इतना मजबूर कर दिया था कि आपके पार्टनर खुद आपको अपने जीवन से निकाल दें, है ना। तो एक तो क्या इसने आपके पार्टनर को इन्फ्लुएंस में ले लिया, उनका ब्रेन वॉश कर दिया और इस तरह की हरकतें कर दी कि आपका पार्टनर खुद आपको धक्के मार के अपनी लाइफ से निकाल दे। तो ये बहुत ही चालाकी से इसने जो प्लान किया है, जो षड्यंत्र करा है ना, अब ऐसा दिखाई दे रहा है आप इस थर्ड पार्टी की खुशी नहीं थे। हो सकता है कि आपको ये बिल्कुल पसंद नहीं करते थे, आपसे इसको जलन होती थी या फिर ज्वेलसी बहुत होती थी, इसी कारण बनता परिवार तबाह हो गया है, क्योंकि इस थर्ड पार्टी की गंदी नीयत ने आपके परिवार को तबाह किया है। हंसते खेलते परिवार में कहीं ना कहीं आग लगा दी गई है इस थर्ड पार्टी की तरफ से। थर्ड पार्टी और परिवार के कुछ सगों ने, हो सकता है आपके जीवन में थर्ड पार्टी के साथ साथ कुछ परिवार के कुछ ऐसे सदस्य थे, कुछ ऐसे सगे लोग थे जो कहीं ना कहीं आपके जीवन में एक ऐसी चीज करना चाह रहे थे कि आपके हालात जो है सुधर रहे हैं, जो वो कभी सुधरे नहीं, है ना, वहाँ आप अकेले रहें। तो कुछ लोग ऐसा चाहते थे कि आपके हालात कभी सुधरे नहीं, आप हमेशा अकेले रहो। और डियर ये भी दिखाई दे रहा है, आ, ये थर्ड पार्टी ने आपके बनते रिश्ते में पेट्रोल डाल के आग लगाई है और ऐसा कर दिया, राख का ढेर खड़ा कर दिया है आपके जीवन में। राख का खेल, एक तरह से राख का ढेर खड़ा करके है ना, ये बहुत खुश हो रही है, जिसमें आपका और पार्टनर का रिश्ता जलकर राख हो गया है। तो ये थर्ड पार्टी की चीज़ें यहाँ पर दिखाई दे रही है। जब पार्टनर को थर्ड पार्टी की हरकतें देखने को मिली है तो वो सोच रहे हैं कि अब वो, अब तो बस रखना ही नहीं है थर्ड पार्टी के साथ में कोई रिलेशन। तो वो चीज़ मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है कि अब आपके पार्टनर नहीं चाहते थर्ड पार्टी के साथ में कोई भी रिलेशन रखना, कोई भी सिचुएशन रखना आपके पार्टनर नहीं चाहते हैं। आपके पार्टनर सिर्फ ये चाहते हैं कि अगर अब थर्ड पार्टी का सच सामने आया है तो आर या पार। देखिए आपके पार्टनर जो हैं वो दिखावे में बहुत रहते हैं। हो सकता है कि इनकी दिखावा करने की बहुत आदत है, इनकी हरकतें कुछ ऐसी रही है, दिखावा करना इनको बहुत ज़्यादा पसंद है। अब अपने हिसाब से कुछ प्लान कर रहे हैं आपके पार्टनर। पार्टनर से कुछ लोग नाराज़ हैं, पार्टनर से कुछ लोग बहुत ज़्यादा खफा हैं, क्योंकि पार्टनर ने ऐसी घटिया हरकतें करी है थर्ड पार्टी को लाने की, थर्ड पार्टी को अपने जीवन में जगह देने की। अभी बहुत सारे लोग जो है पार्टनर से नाराज़ दिखाई दे रहे हैं। पार्टनर भी कंफ्यूज हैं, बहुत स्ट्रगल कर रहे हैं, कुछ बर्डन को ढो रहे हैं और नज़र आप ही की तरफ है उनकी, पूरा पूरा फोकस वो आप ही की तरफ कर रहे हैं कि आपके जीवन में क्या हो रहा है, एक बार वो ये जानना चाहते हैं। वो आपको छोड़कर गए हैं तब से तो उनका लाइफ पूरी तरह से खराब हो गया है, है ना। इस घटिया हरकत को करने की वजह से आपके पार्टनर परेशान हो चुके हैं। आपके पार्टनर यहाँ पर प्लान कर रहे हैं, मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर जो हैं प्लान कर रहे हैं, है ना। वो क्या प्लान कर रहे हैं, कुछ ऐसी चीज़ों को प्लान कर रहे हैं कि जो लोग नाराज़ हैं, जो लोग कहीं ना कहीं आपसे खफा हो गए हैं, उन लोगों के लिए आपके पार्टनर जो है प्लान करते हुए दिख रहे हैं। उनको अपनी बात बताना चाहते हैं और कुछ चीज़ों को लेकर क्लैरिफिकेशन करना चाहते हैं, मनाना चाहते हैं आपके पार्टनर। कुछ बातों को वो सामने लाना भी चाहते हैं। हो सकता है आपके पार्टनर के सामने इस थर्ड पार्टी की कुछ बातें आई हैं, कुछ चीज़ें खुलकर आई हैं, तो आपके पार्टनर के सामने जो बातें आई हैं ना, तो वो अब लोगों को बताना भी चाहते हैं कि थर्ड पार्टी क्या है, थर्ड पार्टी क्या कर रही है। तो सामने लाने वाले हैं डियर, दिमाग बहुत चला रहे हैं कि चीज़ें जो है सही करने के लिए, ठीक है। तो वो दिख रहा है। देखिए कोशिश कर रहे हैं आपको खोकर वो पाने की, लेकिन शायद कुछ प्रॉब्लम मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। थर्ड पार्टी ने आपके पार्टनर का एक तरह से दिमाग घुमा कर रख दिया है। थर्ड पार्टी ने आपके पार्टनर के साथ में बहुत ज़्यादा गलत चीज़ें कर दी है, इमोशनल कर लिया था आपके पार्टनर को। फैसला लेना चाहते हैं आपके पार्टनर, चीज़ों को गहराई से जानना भी चाहते हैं आपके पार्टनर। ये आपसे बात करने के कुछ प्लान्स बना रहे हैं, ये आपसे बात करने के कुछ आ, साजिशें कर रहे हैं, क्योंकि इनको भी पता है कि बिना प्लान के, बिना आ, कहीं ना कहीं बात के आपसे बात नहीं बनने वाली। तो ये प्लान बनाकर ही आपसे मिल पाएंगे, इनको पता है, वरना आपको देख पाना भी बहुत मुश्किल है। मिस करेंगे डियर आपके पार्टनर।
देखिए कम्युनिकेशन करना चाहते हैं आपके पार्टनर, बातों के जरिए शॉर्ट आउट करेंगे जो भी प्रॉब्लम्स है, जो भी दिक्कतें हैं। अपने दिमाग में कोई बड़ी बात रख कर बैठा है आपका पार्टनर, बहुत बड़ी बात है जो उन्होंने अपने दिमाग में रख कर बैठे हैं। खुलासा जो हुआ है उसकी छानबीन में लगे हैं, खुलासा जो हुआ है उसकी छानबीन में लगे हैं आपके पार्टनर। चीज़ें अच्छी ना होने की वजह से थोड़ा सा परेशान हो रहे हैं, चीज़ें खराब होने की वजह से उनको दिक्कत हो रही है, उनका दिमाग जो है वो ख़राब हो रहा है, क्योंकि जो बात का खुलासा उनके सामने आया है, जो बात की सच्चाई आपके पार्टनर के सामने आई है ना, वो स्थितियों कहीं ना कहीं अब तक की ऐसे चल जो चलती आई है ना जो स्थितियां, अब पलट जाएगी, उन सब स्थितियों का खात्मा होगा। तो जो बात का खुलासा आया है ना, उससे स्थितियां बहुत खराब हो गई, उससे स्थितियां बहुत डिस्टर्ब हो गई है। बहुत रोए हो डियर आप अपने कहीं ना कहीं इस जिंदगी में। अब मुझे ऐसा लग रहा है सरेंडर करने की वजह से चीजें जो है सुधर रही हैं। ओके, डिवाइन का सपोर्ट यहाँ आ रहा है, डिवाइन आपको बहुत सपोर्ट कर रहे हैं। और डियर आपके यहाँ मुझे ऐसा लग रहा है कि डिवाइन का जो सपोर्ट मिल रहा है, डिवाइन की तरफ से जो आपको हेल्प मिलेगी ना, वो बहुत ही अच्छी होने वाली है। आपको यहाँ तैयार रहना पड़ेगा डियर, होशियार रहें। आपके पार्टनर आपकी ज़िंदगी में आएंगे, रिस्क तो लेंगे ही लेंगे। और दिख रहा है कि क्लैरिफिकेशन चाहते हैं। अब पार्टनर सारे फेयर से बाहर निकलेंगे, ओवरकम करना चाहते हैं आपके पार्टनर, तो ओवरकम तो करेंगे, मैनिफेस्ट कर रहे हैं, आपको अपना प्रपोजल देना चाहते हैं। जो चीटिंग धोखा इन्होंने थर्ड पार्टी के साथ में किया है, वही चीज़ें यहाँ पर फील कर रहे हैं। अब अपनी अवेकनिंग पर फोकस कर रहे हैं, चीज़ों को बैलेंस करना चाहते हैं। आपके साथ में उनका जो सोल कनेक्शन है उसको लेकर कुछ फीलिंग्स, कुछ इमोशंस यहाँ पर दिख रहे हैं। और ये थर्ड पार्टी जो वैवाहिक जीवन में कहीं ना कहीं ज़बरदस्ती घुस रही थी, वो ऐसा दिखाई दे रहा है कि ये थर्ड पार्टी बहुत ज़्यादा लड़ने वाली है, बहुत ज़्यादा परेशान होने वाली है पार्टनर से। ऑफर इसको कुछ नहीं मिलेगा और ये और ज़्यादा परेशान होती हुई दिख रही है। किसी बात का बर्डन ये थर्ड पार्टी ले लेगी, बहुत स्ट्रगल इसको करना पड़ेगा। तो ये थर्ड पार्टी का एक ऐसे सिचुएशन मुझे दिख रही है जहां पर ये थर्ड पार्टी घुटने टेक देगी, है ना। तो डियर घुटने तो टेक टेकने ही पड़ेंगे थर्ड पार्टी को, क्योंकि देखिए पार्टनर के आंखों के सामने कोई बात जो है बहुत ही रियल ऐसी आने वाली है कि चीज़ें जो है ख़राब होने वाली है, है ना। तो खुलासे तो होंगे, नेक्स्ट एक्शन भी इनको लेना ही पड़ेगा। तो एक्शन आपके पार्टनर ये लेने वाले हैं कि अब वो आपके लिए स्टैंड लेना चाहते हैं, आपके लिए वो चीज़ों को सही करना चाहते हैं, सरेंडर करना चाहते हैं। वो चीटिंग, धोखा, परेशानियों से परेशान हो चुके हैं, अपनी लाइफ में कुछ अच्छा करना चाहते हैं। वो चीज़ यहाँ पर दिख रही है कि आपके पार्टनर अब बहुत सारी चीज़ों को चेंज करना चाह रहे हैं।
आपके पार्टनर को थर्ड पार्टी से रिलेटेड जो खबर मिली है उसकी चर्चा बहुत जगह हो रही है, बहुत जगह उसकी चर्चा हो रही है और उसी कारण से कहीं ना कहीं वैवाहिक जीवन में नाक घुसाने वालों की पोल पट्टी खुलने वाली है। जो लोग कहीं ना कहीं आपकी मैरिज लाइफ में अपनी एडवाइस दिया करते थे, अपने आप को सही बताया करते थे, अब उनकी हकीकत सामने आ रही है। ओके, तो डियर वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा और जो लोग फर्स्ट टाइम चैनल पर आ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत थैंक यू। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे डियर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।